दोस्तों, मैंने रिसेंटली नेटफ्लिक्स पर एक ट्रू थ्रिलर क्राइम मिस्ट्री पर बेस्ड एक डॉक्यूमेंट्री को देखा है, जिसका नाम है crime scene the vanishing at the Cecil hotel. दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक reward based survey app quick opinions rewards के बारे में बताना चाहता हूं। अब ऐप ओपन करते ही आपको बस रजिस्टर करना है और रजिस्टर करते ही यहां पर आपको सर्वे कंप्लीट करने हैं, जिसके बाद आपको पॉइंट्स एंड रिवॉर्ड्स मिलेंगे, जिनको आप Amazon vouchers, Paytm, PayPal and UPI के जरिए अवेल कर सकते हैं। एंड ये सर्वे दुनिया भर में हम सभी की इकट्ठी ओपिनियन बनकर वर्ल्ड लीडर्स के सामने आते हैं, तो है ना इंटरेस्टिंग ऐप। एंड दोस्तों, इस ऐप के अंदर एक अपडेट है, लाइक पहले रिवॉर्ड रिडेम्पशंस ऑटोमेटिक नहीं था, जिससे आपको काफ़ी वेट करना पड़ा होगा, बट अब इसको ऑटोमेटिक कर दिया गया है, जिससे आपको आपके रिवॉर्ड्स रिडीम होकर बहुत ही जल्दी मिल जाएंगे। सो ट्राई इट आउट. तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप इस ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और लाभ उठाएं। इस वीडियो में होटल सेसिल की हॉरर एंड मिस्ट्री को मैं एक्सप्लेन करूंगा। और दोस्तों, मैंने हाल ही में Dark Water 2005 फिल्म को एक्सप्लेन किया है, तो पहले जाकर उसको देख लीजिए क्योंकि इसके अंदर उसके बारे में बात करी गई है। तो link is in the description. तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। ये डॉक्यूमेंट्री Elisa lam नाम की 21 ईयर ओल्ड Canadian वुमन के बारे में है, जो कि 31 ऑफ जनवरी 2013 में लॉस एंजलिस शहर में गुम हो गई थी। ये एक फेमस केस था जिसमें कई सारी इंटरनेट कॉन्स्पिरेसी थ्योरिस्ट, कमेंटेटर्स, वेले लोग, मीडिया इंटरेस्टेड था। ये केस इसलिए खास था क्योंकि एलिसा एलए के Cecil Hotel से गायब हुई थी। ये होटल अमेरिका की सबसे डेंजरस होटल में से एक होने से बदनाम है। Elisa lam हांगकांग से माइग्रेट हुई एक चाइनीज कपल की बेटी थी जो कि कनाडा में रहती थी। कनाडा की यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया की स्टूडेंट थी जो कि अकेले कैलिफोर्निया घूमने आई थी। वो पहले सैन डिएगो गई, उसके बाद में एलए आई और आगे Santa Cruz and San Francisco भी जाने वाली थी। एलिसा सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव थी, तो वो टम्बलर पर रेगुलर पोस्ट करती रहती थी। वो अपनी लाइफ की सभी छोटी मोटी चीजों को वहां पर लिखती थी एज if कि वो उसकी डायरी हो। एलिसा ने एलए के Cecil Hotel में जनवरी 26 को चेक इन किया था एंड जनवरी 31 को वो मिसिंग हो गई थी। एलए पुलिस डिपार्टमेंट केस को सीरियसली लेते हुए 18 ऑफिसर्स को केस पर लगाया। उन्हें Cecil Hotel की हिस्ट्री मालूम थी। एलिसा का रूम होटल के फिफ्थ फ्लोर पर था, जिसे स्टे ऑन मेन ब्लॉक भी कहा जाता था। इस होटल के तीन फ्लोर्स, फोर्थ, फिफ्थ एंड सिक्स्थ को सेपरेट होटल की तरह मार्केट किया गया था, एज इसके अंदर फैसिलिटी काफी अच्छी थी। इसके लिए एंट्रेंस भी अलग था और अलग लॉबी भी थी। यहाँ पर होटल की जो लिफ्ट थी वो एक ही थी। माइक एंड सबीना बॉग इंग्लैंड से आए हुए टूरिस्ट थे। वो एलए घूमना चाहते थे, इसलिए इंटरनेट पर होटल की चीप रेट्स को देखकर उन्होंने वहां पर रूम बुक कर लिया, जो कि बाद में काफी ज्यादा महंगा पड़ा। होटल मैनेजर एमी प्राइस ने पुलिस को एक्सप्लेन किया कि एलिसा पहले गर्ल्स डॉर्म रूम में थी, दो और गर्ल्स के साथ में स्टे कर रही थी, लेकिन उन दो गर्ल्स से मिसबिहेवियर के कंप्लेंट मिलने से एलिसा को सेपरेट रूम में शिफ्ट किया गया था। पुलिस को इनिशियली एलिसा के रूम में कुछ भी सस्पिशियस नहीं दिखा, कोई भी फोर्स्ड एंट्री के निशान नहीं थे, उसकी बिलोंगिंग्स बिल्कुल ठीक थी। एलिसा बाइपोलर डिजीज की भी पेशेंट थी और उसकी मेडिकेशन भी वहां पर थी।
बाइपोलर एक मेंटल इलनेस होती है जहां पर patients manic and depression states में स्विच करते रहते हैं। अचानक ही बेहद खुश हो जाते हैं एंड अचानक ही बेहद दुखी। पुलिस होटल में लगे हुए सीसीटीवी फुटेज को देखने लगी और दो दिन के बाद में उन्हें एलिसा एक लिफ्ट में दिखी। वो फिफ्थ फ्लोर की लिफ्ट थी। वीडियो में वो क्लियरली नॉर्मल बिहेव नहीं कर रही थी एंड ये यूट्यूब पर अपलोड हुई क्रीपीएस्ट रियल वीडियो में से एक है। पुलिस एलिसा को होटल में ही ढूंढने लगती है एज क्लियरली वो होटल छोड़ के नहीं गई थी। होटल के अंदर 700 रूम्स थे एंड सभी गेस्ट अच्छे लोग नहीं थे, जिनके बारे में मैं आगे बताऊंगा। पुलिस के नाइन डॉग स्क्वाड को भी बुलाते हैं, जहां पर डॉग लोगों के सामानों को सूंघकर उनका पता लगाते हैं। बेसिकली ये उनकी गंध को फॉलो करते हैं। एक डॉग ऐसी ही गंध को फॉलो करते हुए विंडो के पास में जाकर रुक जाता है। उस विंडो के बाहर में सिर्फ फायर एस्केप सीढ़ियां थी जो कि ऊपर रूफ तक जाती थी। पुलिस हेलीकॉप्टर की मदद से रूफ को चेक करती है, बट वहां पर भी उनको एलिसा नहीं मिलती। कुछ और क्लू ना मिलने के कारण से पुलिस लिफ्ट की वीडियो को पब्लिक के लिए रिलीज करके हेल्प मांगती है एंड यहाँ से ही सारा कांड शुरू होता है। साल 1924 में होटल सेसल की शुरुआत हुई। 19 फ्लोर्स के साथ में 700 रूम का ये होटल उस टाइम टूरिस्ट का फेवरेट था, लेकिन 1930s के ग्रेट डिप्रेशन के बाद में होटल घाटे पर चलने लगा। ये ओल्ड पीपल और सिंगल पीपल सस्ते में स्टे करने वालों का अड्डा बन गया। ये होटल एलए के स्किड रो एरिया में था, जिसे अमेरिका का सबसे पुअरेस्ट एरिया माना जाता है। यहाँ पर आठ से दस हजार होमलेस लोग सालों से रहते आ रहे हैं। ये रोड पर ही सोते हैं और खाते हैं। इनके अंदर criminals, drug addicts, serial killers जैसे लोग शामिल हैं। एलए सिटी में इन्हें इस एरिया में लॉक इन किया गया है एज ये एक ओपन जेल की तरह है। Cecil Hotel के दो फ्लोर, सेकंड एंड थर्ड, ऐसे ही बेघर लोगों के लिए रिजर्व हैं बाय लॉ। यहाँ पर सालों से कई लोग रेंट पर रहते आ रहे हैं। Throughout the history Cecil Hotel ऐसे ही होमलेस, ड्रग एडिक्ट्स, क्रिमिनल्स का अड्डा था। क्राइम, वायलेंस, डेथ आम बात थी। होटल के हर फ्लोर पर मर्डर हुआ था। 1980s में infamous night stalker serial killer जिसने 18 मर्डर्स किए थे, उसे पुलिस ने इसी होटल के अंदर से पकड़ा था। साल 1991 में अनदर सीरियल किलर जैक भी इसी होटल में रहता था। बेसिकली ये होटल क्राइम का अड्डा था। पुलिस को रोज यहाँ से 911 पर कॉल्स आते रहते थे। साल 2007 में होटल के न्यू ओनर्स ने इसको रेनोवेट करके new block stay on Main बनवाया, जो कि नॉर्मल एंड फॉरेन टूरिस्ट के लिए था। बाकी फ्लोर्स को वो अभी भी चीप रेट्स पर ही देते थे, जहां पर मोस्टली होमलेस गाइज रहते थे। इस हिस्ट्री के चलते पुलिस को ये लगने लगा कि एलिसा के साथ कुछ क्राइम हुआ होगा। अब उस लिफ्ट वाली वीडियो को रिलीज करते ही यूट्यूब पर वो वायरल हो गई। उसके अंदर एलिसा लिफ्ट के अंदर जाती है, पैनिक में कई सारे बटन्स को दबाती है और डर के लिफ्ट के बाहर झांकती है। अजीब से हैंड गेस्चर्स को भी करती है। लेटर ऑन लेफ्ट साइड से गायब भी हो जाती है। इंटरनेट कमेंटेटर्स इसको गोस्ट हॉन्टिंग कहने लगे, रेशियल हेट क्राइम कहने लगे। इसमें Facebook discussion pages and conspiracy theory के चैनल कई सारे कूद पड़े टू गेट गुड व्यूज। अब एलिसा को मिसिंग हुए दो हफ्ते हो चुके थे।
February 19 को guest Mike and Sabina notice करते हैं कि उनके रूम में पानी कम आ रहा है। Maintenance worker Santiago Lopez roof पर रखे हुए water tank को खोल के देखता है। उसे वहां पर शॉकिंगली Elisa lam की बॉडी दिखती है। जी हाँ, वो वहां पर नेकेड फ्लोट कर रही थी। उसके कपड़े टैंक के इनलेट में फंसे हुए थे और इसलिए रूम्स के अंदर पानी कम आ रहा था। यानी कि ठीक 19 दिन तक होटल के सभी गेस्ट ने इसी पानी को पिया और इसी में नहा रहे थे। I mean it's very creepy. Just think about it कि आपकी टंकी के अंदर कुछ एक छोटा सा कीड़ा चला जाता है तो आपको कितनी ज्यादा इरिटेशन होती है। यहाँ पर तो पूरी की पूरी डेड बॉडी थी। खैर, Elisa lam की ये खबर वाइल्ड फायर की तरह इंटरनेट पर फैल जाती है। सबकी अपनी अपनी थ्योरीज थी कि एलिसा की बॉडी वहां पर कैसे पहुंची। माइक एंड सबीना बाकी गेस्ट की तरह मीडिया को बाइट देकर होटल छोड़कर चले जाते हैं, मीनिंग कि वो बहुत ही ज्यादा शॉक में थे। Lots of YouTube, Facebook channels इस होटल में गेस्ट बनकर फिफ्थ फ्लोर को सर्च करने आते हैं। उसकी तरह लिफ्ट में बटन्स भी दबाते हैं। उनमें से एक बटन होल्ड का था जिसे दबाने पर लिफ्ट का डोर दो मिनट के लिए ओपन ही रहता था। फिफ्थ फ्लोर से रूफ को जाने के लिए दो रास्ते थे, एक होटल में बने इंटीरियर स्टेयर से और दूसरा विंडो के बाहर से जो कि फायर इमरजेंसी में यूज होता था। इंटीरियर स्टेयर से यदि कोई जाता तो नीचे लॉबी में अलार्म बज जाता था, बट उस दिन कोई भी अलार्म नहीं बजा था, इसलिए मैनेजर ये कहती है कि एलिसा विंडो से ही बाहर गई होगी। इंटरनेट के वेले लोग यहाँ पर अपनी ही थ्योरीज रखते हैं। 2005 में डार्क वाटर्स नाम की एक हॉरर फिल्म आई थी जिसको मैंने कल ही एक्सप्लेन किया है, तो जाकर जरूर देख लेना। उसके अंदर एक मदर एंड डॉटर एक पुराने अपार्टमेंट बिल्डिंग में चेक इन करते हैं। वहां पर एक बच्ची की मौत water tank में गिरने से हुई थी। अपार्टमेंट में भी ब्लैक वाटर आ रहा था। अब यहाँ पर लोगों की थ्योरी ये थी कि किसी सीरियल किलर ने फिल्म को कॉपी करके Elisa lam को मार डाला है। एंड कुछ लोग एकदम उल्टी थ्योरी ही रखते हैं। एलिसा की बॉडी मिलने के दो दिन बाद स्किड रो एरिया में ट्यूबरकुलोसिस यानी कि टीबी के केसेस बहुत ज्यादा बढ़ने लगे थे। नया म्यूटेटेड वेरिएंट सामने आया था और टेस्ट करने के बाद में ये पता लगता है कि उसका नाम लैम एलिसा था, यानी कि exactly opposite of Elisa Lam. Apparently यहाँ पर टीबी के वायरस को पता लगाने के लिए किए जाने वाले टेस्ट का नाम लैम एलिसा टेस्ट था। लोग ये कहने लगे थे कि एलिसा गवर्नमेंट की एजेंट होगी जो कि सीक्रेटली होमलेस कम्युनिटी को मारने आई थी। उसके एंड गवर्नमेंट के बीच में झगड़ा हो गया होगा, इसलिए गवर्नमेंट ने उसे मारकर टंकी में फेंक दिया। यहाँ पर एक और कोइंसिडेंस वाली बात है कि ब्रिटिश कोलंबिया यूनिवर्सिटी में वर्ल्ड का सबसे बड़ा टीबी research सेंटर है और इसी यूनिवर्सिटी में एलिसा पढ़ती थी। अब इन वेले लोगों ने मॉर्बिड नामक एक हैवी डेथ मेटल आर्टिस्ट का वीडियो ढूंढ निकाला जो कि 2012 में इसी होटल में रुका था। उसके यूट्यूब चैनल पर वो क्रीपी म्यूजिक वीडियोस बनाता था जिसके लिरिक्स में वो एक चाइनीज गर्ल की बात करता है जो कि एक water tank में जाकर मर जाती है। ये वीडियो एलिसा की डेथ से पहले रिलीज हुई थी, सब लोग इसे हैवी ट्रोल करते हैं और उसे ही किलर बोलते हैं। बट एलिसा की डेथ के टाइम ये आदमी मैक्सिको में शो कर रहा था। इसकी वो एक क्लैरिफिकेशन वीडियो भी रिलीज करता है, बट ट्रोलिंग फिर भी नहीं रुकती। यूट्यूब उसके चैनल को परमानेंटली बैन ही कर देती है, वॉयलेंस को प्रमोट करने का रीजन देकर। मतलब बिना कुछ करे ही उसकी वॉट लग गई। लोल। खैर पुलिस इन सभी चीजों को सिर्फ एक होक्स थ्योरीज कहकर इग्नोर कर देती है। अब डॉक्टर जेसन टोवार एलिसा की डिटेल ऑटोप्सी करते हैं। उसकी बॉडी पर कोई भी एक्सटर्नल या फिर इंटरनल घाव नहीं थे और उसने किसी भी अनऑथराइज्ड ड्रग्स को नहीं लिया था। स्ट्रेंजली उसकी बाइपोलर मेडिकेशन में कमी थी, मीनिंग कि वो रेगुलरली अपनी मेडिसिन को नहीं ले रही थी। उसकी फैमिली के मुताबिक जब भी वो दवाइयां नहीं लेती थी तब उसको दौरे पड़ते थे, उसका बिहेवियर नॉर्मल नहीं रहता था। मिसिंग होने से पहले वो बिना दवाई लिए हुए एक लाइव शो के अंदर गई थी, जहां पर उसको मिस बिहेवियर के लिए बाहर निकाला गया था। होटल में इनिशियली वो एक डॉम रूम में रुकी थी, जहां पर बाकी गर्ल्स को वो रूड मैसेज दे रही थी, इसलिए मैनेजर ने उसको एक अलग कमरा अलॉट कर दिया था। पुलिस ये कंक्लूड करती है कि Elisa lam को अपने मेंटल इलनेस के चलते कोई ऐसा आदमी या फिर कोई ऐसी चीज दिख रही थी जो कि उसको फॉलो कर रहा है, इसलिए वो लिफ्ट के अंदर वो स्ट्रेंज बिहेवियर कर रही थी। वो डर कर खुद ही विंडो से बाहर जाकर 19 फ्लोर्स चढ़ी। लेटर ऑन रूफ पर चढ़कर वो water tank के अंदर कूद गई, एज उसको ये लगा कि वो प्लेस सेफ है एंड वो वहीं पर मर गई। पुलिस ने पहली बार रूफ को चेक किया था बट water tank को नहीं। एलिसा के प्रीवियस इंस्टाग्राम फोटोज में रूफ से ली गई कई सारी फोटोज थी, यानी कि एलिसा अक्सर बिल्डिंग्स के ऊपर चढ़कर इमेजेस लेती थी, यानी कि उसको इन चीजों की प्रैक्टिस थी। क्लियरली यहाँ पर ऐसा लगता है कि वो स्ट्रगल कर रही थी, अपनी एज के बाकी स्टूडेंट्स की तरह इंडिपेंडेंट लाइफ को जीना चाहती थी, बट मेंटल इलनेस एक बड़ी कंडीशन है और इसको लाइटली नहीं लेना चाहिए। सेकेंडली, किसी भी न्यू टाउन में होटल को बुक करने से पहले उसकी हिस्ट्री समझना बेहद जरूरी है। सिर्फ चीप रेट को देखकर बुक नहीं करना चाहिए। So ghostly army, please take a note here. और दोस्तों एक चीज और, आप जब भी इंटरनेट यानी कि किसी भी प्लेटफॉर्म पर आप comment करते हैं तो उसको अच्छे से करिए या फिर सीरियसली करिए, यानी किसी का मजाक मत उड़ाइए। ये किसी के करियर को, लाइफ को या फिर हेल्थ को बिगाड़ सकता है। एंड यहाँ पर हो सकता है कि आप लोग हर चीज़ को फन में लेते हो, लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं जो कि इन कमेंट्स को बहुत ही ज़्यादा सीरियसली ले जाते हैं और बूम, इसी के साथ में ये कहानी यहाँ पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी crime scene the vanishing at the Cecil hotel की कहानी। इस वीडियो के अंदर मैंने आपको Elisa lam case से जुड़ी हुई सारी कहानी और सारी की सारी थ्योरीज बता दी हैं जो कि यहाँ पर चलती हैं। मेरी पर्सनल ओपिनियन की बात करें तो यहाँ पर मुझे भी लगता है कि वो बाइपोलर थी जिसके कारण से ऐसा हो सकता है। लाइक कई बार होता है ना किसी को मेंटल इश्यूज होते हैं जिसके चलते वो एक अलग ही इंसान बन जाता है। लाइक मेरे रिलेटिव्स के अंदर ही मैंने एक ऐसा केस देखा है जहाँ पर वो पर्सन स्टार्टिंग में कुछ होता है एंड कुछ होने के बाद में वो दूसरा ही पर्सन बन जाता है, जिससे आप उसको बिल्कुल पहचान ही नहीं पाते कि ये वही बंदा है। तो यहाँ पर केस कुछ भी हो, जो भी हुआ वो काफी ज्यादा बुरा हुआ एंड उसके लिए मुझे काफी ज्यादा दुख है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, सोच विचार करके सीरियसली comment करिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मैं आप सबसे मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।